हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग चैप्टर फोर में एक टॉपिक कर रहे थे जिसको आधा हम कर चुके हैं, factors that have enable globalization. इसमें हम टेक्नोलॉजी को कर चुके हैं कि टेक्नोलॉजी हमारी थी एक तो ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी और दूसरी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की ये चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से Globalization एक मतलब आगे प्रोसेस कर पाता है। इसमें जो सेकंड फैक्टर है वो है liberalisation. Liberalisation of foreign trade. Foreign trade का Liberalisation करना मतलब उसको ओपन कर देना, फॉरेन ट्रेड को एक तरह से खुला कर देना, उस पर किसी प्रकार का टैक्स ना लगाना। ओके, फॉरेन इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व करना, ठीक है। ये भी एक कारण होता है Globalization को डेवलप करने के लिए, Globalization अपनी कंट्री में लाने के लिए, ठीक है, कि हम भी ग्लोबल लेवल पे अपना काम कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं। आपको एनसीईआरटी की बुक के पेज नंबर 64 पे है, मिलेगा आपको ये। Okay, let's the return to the example of import of Chinese toys in India. चलिए वापस चलते हैं उसी एग्जाम्पल पे जो हमने चाइनीज़ खिलौने जो uh, बिक रहे थे इंडिया में, उस पे। अब क्या है, suppose the Indian government puts a tax on import of toys. अब ये आपने देखना है कि अगर इंडियन गवर्नमेंट वो जो टैक्स आ रहे हैं, इंपोर्ट हो रहे हैं, उनके ऊपर कोई टैक्स लगा देती है, जो भी मतलब सॉरी टॉयज़ आ रहे हैं उनके ऊपर कोई टैक्स लगा देती है, तो क्या होगा? Those who wish to import these toys would have to pay tax on this. जो भी उन टॉयज़ को अपने भारत में खरीदना चाह चाहेगा उसको कुछ टैक्स पे करना पड़ेगा। Because of the tax buyers will have to pay a higher price of price on import imported toys. Chinese toys will no longer be as cheap in the Indian market and imports from China will automatically reduce. Indian toys market will prosper. अब ये एक एग्जाम्पल ले लीजिए, चलिए देखते हैं। मानो कि चाइनीज़ टॉयज़ आया आपका फिफ्टी रुपीज़ का, ठीक है, और इंडियन टॉयज़ बिक रहे थे आपके सेवेंटी रुपीज़ के, ठीक है। ये हो गए इंडियन टॉयज़ और ये फिफ्टी रुपीज़ वाले हो गए चाइनीज़ टॉयज़, ठीक है। अब मान लीजिए कि भारत में पता चला कि गवर्नमेंट को जैसे पता चला कि भाई सेवेंटी रुपीज़ के टॉयज़ कोई नहीं खरीदना चाह रहा, फिफ्टी वाले सब खरीदना चाह रहे हैं, तो गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट अपनी तरफ से इनके ऊपर जो फिफ्टी के टॉयज़ आ रहे थे उनके ऊपर थर्टी रुपीज़ का टैक्स लगा देगी, भाई तुम हमारे देश में आ रहे हो बेचने तो आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कितने के बन गए? एट्टी के। और इंडिया की मार्केट में कितने के थे अपने इंडियन टॉयज़? सेवेंटी के। तो लोग अब एट्टी के लेना चाहेंगे या सेवेंटी के लेना चाहेंगे? अब तो लोग सेवेंटी के लेना चाहेंगे, क्योंकि अब जो चाइनीज़ टॉयज़ थे वो फिफ्टी के नहीं मिल रहे ना, अब उसमें थर्टी रुपीज़ जो उन्होंने टैक्स के दिए वो भी इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो ये बात अलग होती है कि मार्केट बनाने के लिए कई बार वो अपने रेट सेवेंटी कर ले, कुछ लॉस में कर ले ताकि मार्केट बने, लेकिन अब तो चाइनीज़ टॉयज़ की मार्केट बन चुकी है। अब अगर हम कस्टम ड्यूटीज़ लगाते हैं या इंपोर्ट पे कोई टैक्स लगाते हैं तो चाइनीज़ टॉयज़ अपना यहाँ पे लाना बंद कर देंगे क्योंकि उन्हें फ़ायदा तो होगा नहीं, और अपने जो इंडिया की मार्केट के टॉयज़ हैं वो भी अपलिफ्ट होते रहेंगे, मतलब अपनी मार्केट भी अपलिफ्ट हो जाएगी। तो इसीलिए क्या किया जाता है कि कस्टम ड्यूटीज़ लगा दी जाती हैं ताकि बाहर की मार्केट का सामान जो है वो हमारे यहाँ की कंपनीज़ को, फैक्ट्रीज़ को इफेक्ट ना करे, ठीक है। अ, इसी तरह अगर हम ऐसा करते हैं कि चाइनीज़ जो यहाँ पे अपना सामान बेचने आ रहे हैं हम उन पे टैक्स लगा देंगे, तो क्या होगा कि हमारी तो उनको उनको ज़बर नॉर्मली है कि जो चीज़ टैक्स लगी है तो वो पैसा भी तो उसमें इंक्लूड करेंगे ना वो लोग, ठीक है, नुकसान में तो बेच के नहीं जाएँगे। तो वो वो टॉयज़ जो फिफ्टी के थे अब वो थर्टी रुपीज़ टैक्स लग के वो एट्टी के हो गए, और हमारे टॉयज़ पहले सेवेंटी के बिक रहे थे तो लोग सेवेंटी को ज़्यादा पसंद करेंगे, सस्ता भी तो देखते हैं, ठीक है। चलिए आगे आता है अपना सेकेंड नंबर पे। तो ये मैंने आपको बताया कि इस तरह की जो ड्यूटीज़ होती हैं उन्हें ट्रेड बैरियर्स बोलते हैं। इस तरह की ड्यूटीज़ को क्या बोलते हैं? ट्रेड बैरियर्स की tax on import is an example of trade barriers. जब इस तरह का टैक्स लगा देते हैं किसी भी सामान के अपने कंट्री में आने पर तो उसे ट्रेड बैरियर बोलते हैं। बैरियर क्या होता है? एक बैरियर मतलब किसी चीज़ को रोकने के लिए लगाई गई कोई बाउंड्री। तो मान लो चाइनीज़ टॉयज़ आ रहे हैं, यहाँ हमने बैरियर लगा दिया कि भाई आपको फिफ्टी रुपीज़ का टॉयज़ है ना, तो कोई बात नहीं, आपको हर टॉय पे थर्टी रुपीज़ और पे करना पड़ेगा, तो एट्टी रुपी का टॉय आ गया। अब ऑब्वियस है जो बंदे फिफ्टी का टॉय लेना पसंद करते थे अब उन्हें वो एट्टी का मिलेगा तो एट्टी का थोड़ी लेंगे, वो इंडिया की मार्केट में जाएँगे और सेवेंटी का ले लेंगे, ठीक है। तो ट्रेड बैरियर्स का I think आपको क्लियर हो गया होगा कि जो भी इम्पोर्ट जो सामान आ रहा है, जो इम्पोर्ट हो रहा है सामान, उस उस गुड्स पे जब कोई टैक्स लगता है तो उसे ट्रेड बैरियर कहते हैं। It is called a barrier because some restrictions have been set up. उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं। Government can use trade barriers to increase and decrease, regulate foreign trade and to decide what kind of goods and how much of each should come in country. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, थोड़ा इसे ध्यान से समझिएगा। गवर्नमेंट टाइम टू टाइम क्या करती है, अपने जो ट्रेड बैरियर्स होते हैं यानी कि अपने जो इस टाइप के टैक्स होते हैं उनको इंक्रीज भी कर देती है कभी-कभी और कभी-कभी डिक्रीज भी कर देती है, मतलब उसे रेगुलेट करती रहती है। ध्यान रखिएगा, रेगुलेट करती है, ज़रूरी नहीं है हमेशा इंक्रीज करे और ये ज़रूरी भी नहीं है कि हमेशा उसे डिक्रीज करे। वो अपनी आ, अपनी अपनी इकोनॉमी के अकॉर्डिंग, अपनी ट्रेड के अकॉर्डिंग देखती है कि किस चीज़ को उसे इंक्रीज़ करना है, कौन सी ड्यूटीज़ को, कौन सी, कौन से ट्रेड को उसने इंक्रीज़ करना है और कौन से गुड्स में उसने डिक्रीज़ करना है, मतलब उसे रेगुलेट करती है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। इसी को Foreign Trade कहा जाता है। वो डिसाइड करती है कि किस सामान पे कितना लगना चाहिए और कितने दिन तक टैक्स लगना चाहिए या किस सामान पे टैक्स नहीं लगना चाहिए, और वो डिसीजन होता है अपनी कंट्री की कंडीशन को देखते हुए, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि government can trade, can use trade barriers to increase and decrease या फिर रेगुलेट the Foreign Trade, ठीक है। रेगुलेट का मतलब यही है कि टाइमली जब आ, उनको लगे कि अब इंक्रीज करने की ज़रूरत है तो इंक्रीज कर लिया, जब उसे कम करने की ज़रूरत है तो उसे डिक्रीज कर दिया, ठीक है। और वो कंट्री की Economic कंडीशन को देखते हुए किया जाता है और कंट्री में कितना कंपटीशन है अदर्स के साथ करने का, कौन से अब टॉयज़ कंपनी अगर चाइनीज़ टॉयज़ के साथ कम्पीट नहीं कर पा रही तो हमें उसको क्या करना था, ट्रेड को जो है मतलब ट्रेड टैक्स जो है बढ़ाना था, ठीक है। चलिए I think आपको ट्रेड बैरियर क्लियर हो गया होगा और कैसे ट्रेड को रेगुलेट करती है गवर्नमेंट वो बात भी समझ में आई होगी, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग। The Indian government after independence had put barriers to foreign trade and foreign investment. Indian government ने जब हमारी इंडिपेंडेंस हुई उसके बाद से लेके आगे जो टाइम पीरियड आएगा 1991 तक अपने अपने जो इंपोर्ट हो रहा था सामान उस पर टैक्स लगा रखे थे, उस पर बैरियर्स लगा रखी थी। हम लोग जो हैं ना अपना सामान ज़्यादा बाहर भेजते थे और ना बाहर से ज़्यादा सामान अपने यहाँ लाते थे। हम Foreign Trade पे ज़्यादा कुछ नहीं करते थे। कुछ इंपॉर्टेंट सी चीज़ें होती थी जो हमारी नेसेसरी होती थी, हम उन्हीं को सिर्फ मंगवाते थे, ठीक है। This was condition, this was considered necessary to protect the producers within the country from foreign competition. Industries were just coming up 1950 and 1960, uh, and competition from imports at that stage would not have allowed these industries to come up. Thus, India allow imports of only essential items such as, uh, machinery, fertilizers, petroleum, etc. Not that all developed countries during the early stage of development, ध्यान से करना इसको, have given protection to domestic producers through a variety of means. ये बात बहुत ध्यान से देखने की है कि 1950 जब हम 47 में आज़ाद हुए, हमने इंडिपेंडेंस ली, तो 50 और 60 में हमारी कंपनियाँ इतनी ज़्यादा, आप कह सकते हो कि इतनी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में नहीं थी कि वो वर्ल्ड लेवल पे कम्पीट कर सके, ठीक है। कम्पीट इन the sense हमारे पास उतनी अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं थी, हमारे पास उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती थी। हम अगर उस टाइम पे कम्पीट करते तो हम बहुत पीछे रह जाते, हमारी एकदम से मार्केट वैल्यू जो है वो ख़राब हो जाती कि वहाँ से सामान जो है वो बहुत ख़राब आ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए और ये बात ध्यान रखने की भी है, तो हम उस टाइम पे कुछ भी आ, मतलब ज़्यादा चीज़ों का जो, जो है हमने अपने ट्रेड्स जो हैं उन पे बैरियर लगा रखा था। हम लोग ना बाहर कुछ इंपोर्ट करते थे ज़्यादा, ना कुछ एक्सपोर्ट करते थे। जो एसेंशियल चीज़ें थी, जो ज़रूरी सामान था, सिर्फ वही मंगाया जाता था, जैसे मशीनरी थी, फर्टिलाइज़र थे, पेट्रोलियम एक्सेट्रा था। अब ये बात इन्होंने और कही है कि not that, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सारी जो डेवलप्ड कंट्री होती है, जैसे इंडिया भी एक डेवलप्ड कंट्री, सॉरी, जो सारी डेवलप्ड कंट्री है ड्यूरिंग the early stage उन्होंने क्या किया था, जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं यूएसए वगैरह की, उन्होंने क्या किया था, जिस टाइम पे वो अपनी अर्ली स्टेज में थी, यानी उनकी इंडस्ट्रीज़ जब सेटअप नहीं हुई थी अच्छी तरह से, जब उन्होंने फर्निश नहीं किया था उनकी इंडस्ट्रीज़ ने, तब तक उन्होंने भी अपने, अपनी, अपने डोमेस्टिक जो आ, आ, इंडस्ट्रीज़ है, जो जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए इस तरह के बैरियर्स लगाए थे, ठीक है? क्योंकि अगर हम उस टाइम पे बैरियर्स नहीं लगाएँगे, उस टाइम पे हम कंपटीशन में आने के लायक नहीं है और अगर उस टाइम पे दूसरी कंट्रीज़ हमारे यहाँ पे एक्सपोर्ट करती रहेंगी तो हमारा पैसा बाहर जाएगा ना। फॉरेन इन्वेस्टमेंट है मतलब हम अब देखो, अगर मान लिया कि इंडिया में बैन लगा दिया और इंडिया में मतलब सॉरी इंडिया का आज भी क्या हुआ कि टैक्स ना लगाया और सारे के सारे टॉयज़ चाइनीज़ आए और वही बिकते रहे। तो हमारा पैसा जो चाइनीज़ टॉयज़ को ख़रीद रहा है वो सारा पैसा तो बाहर चला गया ना। जिन्होंने भी चाइनीज़ टॉयज़ खरीदे वो सारा पैसा बाहर चला गया। और अगर किसी कंट्री में एक्सपोर्ट जो फॉरेन फॉरेन करेंसी है वो एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रही है तो हम लोग उससे लॉस में जा रहे हैं, ठीक है? तो यानी कि स्टार्टिंग के कुछ सालों में हमने अपने ट्रेड पे बैरियर्स लगा रखे थे, हमने टैक्सेस ज़्यादा बढ़ा रखे थे। अब होता क्या है? होता ये है कि अगर हम इसी तरह टैक्स बढ़ाते हैं तो कोई भी कंट्री हमारे साथ कम्पीट करने नहीं आती है। तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ता है? हमें उसके लिए लिबरल होना पड़ता है। मतलब Liberalisation करना पड़ता है हमें Foreign Trade में, ताकि अदर कंट्रीज़ अपने यहाँ आकर ट्रेड करें, हम उनका सामान ले सकें, वो हमारा ले सके, हमारे पास भी दूसरी कंट्रीज़ का सामान, दूसरे लोग हमारे पास भी हमारी कंट्री का सामान खरीदने आए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़े हमारी भी, ठीक है। तो होता क्या है कि starting around 1991 some far reaching change in policy were made in India. 1991 में कुछ चेंज किए गए पॉलिसीज़ में, किस टाइप के चेंजिंग थे वो देख लीजिए। The government decided that the time had come to Indian producers to compete with producers around the globe. इस टाइम पे डिसाइड किया गया कि अब हम ऐसी कंडीशन में हैं कि अब हम अदर कंट्रीज़ के साथ कुछ कम्पीट कर पाएँ। अगर हम कम्पीट नहीं करेंगे तो हमारे पास नई नई टेक्नोलॉजी नहीं आएंगी, कंपटीशन करेंगे तभी हम आगे निकल पाएंगे। It felt that competition would improve the performance of produ-, uh, producer within the country since they would have to improve their quality. अगर देखिए, अगर कोई बच्चा क्लास में अकेला ही नंबर वन पे आ रहा है तो उसे नहीं पता कि और भी कितने अच्छे बच्चे हो सकते हैं। जब वो बड़े लेवल पे जाता है, किसी बड़े स्कूल में जाता है, तो उससे अच्छे अच्छे और अच्छी इंटेलिजेंट बच्चे वहाँ पे मिलते हैं और वो उनके साथ कम्पीट करने लगता है। जब वो कहते हैं ना कि अ, सारों में सिर्फ वो अकेला ही उसे लग रहा था कि ठीक है, तो चाहे वो कितने ही अच्छे मार्क्स ले या कम ले, वो सबसे अच्छा सुपीरियर कहलाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जब, अ, 1991 में हमने अपने आप को ओपन कर दिया, अ, हमारी कंट्री में भी, अ, लिबरल हो गई हमारी कंट्री, और अब हम अदर कंट्रीज़ में भी, अ, जो है कंपटीशन करने लगे। और अदर कंट्री तो वेट कर रही थी कि कब इंडिया जो है अपने आप को लिबरल करे। हुआ क्या था 1991 में, थोड़ा सा मोटा बता देती हूँ आपको, ये लिखना नहीं है एग्जाम में। 1991 में हमारे पास पैसों की बहुत तंगी आ गई थी इंडिया के पास, ठीक है। तो 1991 में, अ, हम लोग गए थे वर्ल्ड बैंक के पास अपना पैसा मा-, मतलब थोड़ा सा उधारी मांगने के लिए। तो वर्ल्ड बैंक किसके इशारों पे चलता है? वर्ल्ड बैंक चलता है जो डेवलप्ड कंट्री है ना उनके इशारों पे, यूएसए हो गया, ब्रिटेन हो गया, ठीक है, इन सब कंट्रीज़ के इशारों पे चलता है।
इनका बहुत दिनों से ये मानना था कि इंडिया में हम क्या करें, अपना प्रोडक्शन करें, अपनी मार्केट अच्छी है इंडिया में, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, वहाँ वहाँ के साथ हम अपना जो है ट्रेड करें। तो उन्होंने प्रेशर किया कि ठीक है, हम लोन दे देते हैं आपको, लेकिन उससे पहले आपको हमारे साथ क्या करना पड़ेगा, कम्पीट करना पड़ेगा, आपको जो है लिबरल करना पड़ेगा, हम लोगों को भी अपने वहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए जो है मौका देना पड़ेगा। तो हमें मजबूरी में ये सब करना पड़ा और जब हमने ये किया तो देखिए हम नुकसान में नहीं रहे, हम कुछ फ़ायदे में ही रहे। आज इंडिया कम्पीट करता है अदर कंट्रीज़ के साथ, ठीक है। चलिए, ये तो बात मैंने बताई है, आपने लिखनी नहीं है, आपने लिखना यही है कि आ, हम बैरियर्स को हटा देते हैं Foreign Trade के लिए, ठीक है। तो उन्होंने आगे कहा this decision was supported by powerful international organisation. ये डिसीजन लिया गया पावरफुल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू कि अब 1991 में कि अब इंडिया तैयार है किस लिए, अपने आप को कम्पीटिशन में लाने के लिए, अपने आप को वर्ल्ड लेवल पे। अब उन कंट्रीज़ को चाहिए थी ना मार्केट जो अपने यहाँ अच्छी मिल रही थी, अपने यहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thus barriers on foreign trade and foreign investment were remove to a large extent. और उस टाइम पे बहुत सारी बैरियर्स जो थे Foreign Trade पे से, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स पे से वो हटा दिए गए। इसका मतलब ये था कि अब अपनी कंट्री में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ईजिली हो सकता था, फॉरेन कंपनीज अपने यहाँ पे आके सेटअप हो सकती थी, या हम लोग या यहाँ पे अपने ऑफिस सेटअप कर सकती थी, या हम लोग कहीं बाहर जाकर अपना काम कर सकते थे, इस टाइप से। Okay, reviewing removing barriers barriers और restrictions set by the government is what is known as liberalisation. इसी तरह से जो बैरियर्स होती हैं, जो एक तरह से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं किसी भी गवर्नमेंट के द्वारा लगाई होती है अपने उस पर क्या है इंडस्ट्रीज़ पे, उनका कम हो जाना या उनका ख़त्म हो जाना ही Liberalisation है। With liberalisation of with liberalization of trade, business are allowed to make decision freely about what they wish to import or export. इसके थ्रू जो है बिजनेसमैन जो है वो फ्री हो जाते हैं कि क्या वो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं और क्या वो इंपोर्ट करना चाह रहे हैं। The government imposes much less restrictions, बहुत कम रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, बहुत कम रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं than before and it's therefore said to be more liberal. और इससे और ज़्यादा हम लिबरल हो जाते हैं। तो I think आपको क्लियर हो गया होगा कि अपनी कंट्रीज़ में Globalization को अनेबल करने के लिए जो फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं वो दो फैक्टर हैं। पहला टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी में भी टू टाइप्स की टेक्नोलॉजी थी, ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। और दूसरा था Liberalisation. ये दो चीज़ें हैं जिनके थ्रू अपनी कंट्री में Globalization का प्रोसेस चला। और किस कौन मेन एजेंट के रूप में, यानी किसने काम किया, काम किया एमएनसीज ने, मल्टीनेशनल कंपनीज ने। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ, ठीक है। Thank you.